मुश्किलें नहीं है दुनिया में, तू जरा हिम्मत तो कर, ख्वाब भी बदलेंगे हकीकत में, तू जरा कोशिश तो कर। मैं Pramod Dhaka, team physics CLC Sikar आप लोगों के लिए लेकर आया हूं दंगल टू मेजर पेपर जो फुल सिलेबस फिजिक्स का है उसका सॉल्यूशन। तो बेटा आपका 17 जुलाई को NEET का एग्जाम है और उसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों ने 10 दंगल के पेपर अरेंज किए हैं। तो मैं दूसरे दंगल के पेपर का सॉल्यूशन कर रहा हूं। आपको और मुझे अच्छे से पता है कि इस साल की हमारी तैयारी जो है वो दूसरे बच्चों के कंपैरिजन में अनपैरेलल है, चाहे नंबर ऑफ टेस्ट से देख लो, क्वालिटी ऑफ टेस्ट से देख लो, टेस्ट में आने वाले करेक्शंस के थ्रू देख लो। हमारे टेस्ट में आने वाले करेक्शंस जो हैं वो मिनिमम है, आने वाले जो क्वेश्चंस हैं वो अकॉर्डिंग टू बिल्कुल NEET की क्वालिटी के हैं। तो हम औरों से बहुत बेहतर हैं। इस साल का NEET केवल हम लोगों के लिए ही बना है, ऐसा मानते हुए एग्जाम देंगे। और NEET का पेपर देने के बाद शाम को पांच बज के इक्कीस मिनट पे बस तेरे मन में एक ख्याल आ जाए कि इस वर्ष तूने तेरा हंड्रेड परसेंट दे दिया है, तो बेटा आपके सिलेक्शन को कोई नहीं रोकने वाला है। चलिए, बातें बहुत सारी हैं और बहुत सारी करनी भी है, पर एग्जाम के बाद की जाएंगी। अभी अपन डिस्कशन के साथ स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन से पहला क्वेश्चन बोला गया है कि दो प्रक्षेप्यों ए तथा बी को एक अनुपात रूट दो के अनुपात में चालों से फेंकने पर समान अधिकतम ऊंचाइयां प्राप्त करते हैं। दो प्रक्षेप्य हैं जिनकी चालों के अनुपात दिए गए हैं। तो यदि मैं इस चाल को बेटा यू कह दूं तो इस वाले की चाल जो है वो रूट टू you हो जाएगी और इन दोनों की अधिकतम ऊंचाइयां जो है वो एक समान है। ए का प्रक्षेपण कोण सैंतीस से पैंतालीस डिग्री है, मुझे बी का प्रक्षेपण कोण ज्ञात करना है। तो अधिकतम ऊंचाई का जो फॉर्मूला होता है वो अपने को पता है, वो u square sine square theta divided by two g होता है। दोनों के लिए अधिकतम ऊंचाइयां समान है, जी तो वैसे भी कॉमन है, टू कांस्टेंट है, इसका मतलब u one square sine square theta one, ये वाली value u two square sine square theta two के इक्वल होगी। You one square की बात करें तो ये डाटा you square, इसमें एंगल 45 डिग्री स्क्वायर करेंगे तो वन बाई टू, ये वाला डाटा रूट टू का स्क्वायर मतलब टू you square और साथ में ये वाला data sine square theta two. U square से you square सही हो गया, ये data one by four, sine square theta two की वैल्यू जो अपने पास आ रही है वो वन बाई फोर आ गई। जैसे ही अंडर रूट लेंगे साइन थीटा टू जो मेरे पास निकल के आ रहा है इसकी वैल्यू आ गई वन बाई टू। That means जो प्रक्षेपण कोण अपने पास निकल के आया साइन है ना, तो थीटा की वैल्यू जो आ रही है वो आ गई अपने पास theta two, that comes as thirty degree. तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर जो है पहले का, that answer three is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। देखिए दूसरे क्वेश्चन में बोला गया है कि एक भारी एक समान जंजीर, समरूप जंजीर है मतलब क्षैतिज मेज के ऊपर विराम में रखी है। यदि जंजीर व मेज के मध्य घर्षण गुणांक 0.25 बोले तो एक बट्टा चार लिख सकते हैं।
तब जंजीर की लंबाई का अधिकतम भाग जो मेज के एक सिरे से नीचे लटकता है होगा। किस परिस्थिति के लिए? विराम की परिस्थिति के लिए। तो हमने कहा साहब इस केस के लिए मान लो जंजीर का कुछ हिस्सा मेज के ऊपर है और कुछ हिस्सा नीचे की ओर लटका हुआ है। मैंने कहा टोटल जंजीर की जो लंबाई है वो अपन कैपिटल एल ले लेते हैं और ये जो लटका हुआ हिस्सा इसकी लंबाई स्मॉल एल ले लेते हैं। तो इधर जो हिस्सा है उसकी लंबाई होगी capital L minus small L. अब इसका ये, ये जो भाग लटका हुआ है ये इसे नीचे की ओर खींचने की कोशिश करेगा तो विपरीत दिशा में इस पर घर्षण बल लगेगा जो इसका विरोध करेगा। अब ये जो लटका हुआ हिस्सा है इसकी वजह से बल जो लगेगा खींचने वाला, ये जो लैम्डा है ना बेटा, ये एकांक लंबाई का द्रव्यमान है। तो एल लंबाई का द्रव्यमान lambda into L into G, और यदि इसका द्रव्यमान एम है तो mu G, mu M G बल लगेगा और एम का मान हो जाएगा capital L minus small L. मुझे small L by capital L की वैल्यू बतानी, भाग बताना, प्रतिशत में पूछा है तो भाग निकालते हैं, गुणा सौ कर देंगे। देखो लैम्डा जी से लैम्डा जी शहीद हो गया, ये वाला data small L is equal to mu into capital L minus में म्यू इंटू स्मॉल एल, तो स्मॉल एल साथ में वन प्लस म्यू इसको इधर ले गए तो, और ये वाला data mu into capital L, तो small L upon capital L की value mu upon one plus mu आ रही है, गुणा हंड्रेड कर देंगे प्रतिशत में आ जाएगा। ये वाला डाटा बेटा एक बट्टे चार, ये वाला एक प्लस एक बट्टे चार बोले तो पांच बट्टे चार, एक बट्टे चार, पांच बट्टे चार, एक बट्टे पांच। यदि मैं प्रतिशत में निकालूं गुणा में सौ, तो ये वाला डाटा एक बट्टे पांच गुणा में सौ बोला जाए तो ये डाटा आ रहा है बीस प्रतिशत। सो इस प्रश्न के लिए सेकंड आंसर जो है वो करेक्ट आंसर है। चलिए सर अगले प्रश्न की बात करते हैं, प्रश्न संख्या तीन कि वर्षा ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर चार किलोमीटर पर आवर की चाल से गिर रही है। एक लड़की सीधी सड़क पर तीन किलोमीटर पर आवर की चाल से चलती है, तो वर्षा का लड़की के सापेक्षिक आभासी वेग पूछा गया है। देखो बारिश इधर हो रही है, वेलोसिटी ऑफ रेन, और ये वाला डाटा है माइनस का फोर जे कैप, और गर्ल इधर मूविंग है, velocity of girl that value is three I cap. मुझे velocity of rain with respect to girl निकालना है, तो ये डाटा क्या हो जाएगा बेटा, velocity of rain minus velocity of girl. Velocity of rain is minus four j cap and velocity of girl is three i cap. So this data is minus four j cap minus three i cap. Velocity नहीं पूछेगी, डायरेक्शन नहीं पूछेगी, स्पीड पूछी गई है। आभासी वेग डाटा आंसर के फॉर्म में देखें तो, तो यदि स्पीड की बात करेंगे then that value is under root of 4 square plus 3 square, so that value comes as 5 kilometer per hour. So according to this, third one is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, प्रश्न संख्या चार दो गोले हैं ए तथा बी, ए का द्रव्यमान है बेटा स्मॉल एम और बी का द्रव्यमान है टू एम, उनकी त्रिज्याएं क्रमशः टू ए और ए है और दोनों को आपस में संपर्क में रखा गया। पहले वाले गोले के केंद्र से कितनी दूरी पर द्रव्यमान केंद्र होगा यह बतलाना है। देखो जी, पहले वाला जो गोला है उसकी त्रिज्या है टू ए और इसका द्रव्यमान है एम, तो मैं इसको द्रव्यमान केंद्र पर केंद्रित मान सकता हूं। दूसरा वाला गोला यहां है, इसकी त्रिज्या है ए और इसका द्रव्यमान है टू एम। अलग अलग पदार्थों के बनने में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमने कहा भाई साहब यहां से द्रव्यमान केंद्र की दूरी बतानी है, तो एक काम करते हैं, देखो एम द्रव्यमान का तो एक्स निर्देशांक जीरो, वाई भी जीरो, और टू एम द्रव्यमान जो है उसका एक्स निर्देशांक थ्री ए और वाई निर्देशांक जीरो। तो एक्स सी की वैल्यू निकालें M one X one M two X two upon M one plus M two, two M. This data is six M A upon three M, so this value comes as two A. ये अपने पास XC की वैल्यू आ गई। टू ए मतलब पहले वाले गोले के केंद्र से, मतलब इसके इस परिधि वाले बिंदु पर द्रव्यमान केंद्र होगा। तो according to this second one is the correct answer. चलिए सर आगे बढ़ाते हैं। प्रश्न संख्या पांच की बात करें कि एक वृत्ताकार चकती है जिसकी त्रिज्या कैपिटल आर है और मोटाई टी है। दूसरी समान पदार्थ से बनी, मतलब घनत्व समान होगा। अन्य वृत्ताकार चकती वाई है जिसकी त्रिज्या फोर आर है और मोटाई टी बाई फोर है, और उनके जड़त्व आघूर्ण बताने हैं। देखो जब अपन बेलन को ऊपर से देखते हैं ना, यहां वाले से इस सतह के अनुदिश घूमता हुआ, तो वो एक चकती जैसा नजर आता है, तो जड़त्व आघूर्ण एम आर स्क्वायर बट्टे दो होता है। ये जो मोटाई है इसके पदार्थ की टी और टी बाई फोर, वो उस चकती के, उस बेलन की ऊंचाई की तरह काम करेगी। तो मैंने कहा जब भी अपने यदि I Y upon I X निकालना है तो वो हो जाएगा घनत्व इंटू में आयतन और इंटू में आर स्क्वायर बट्टे में दो। ये मैंने क्या किया, ये निकाला द्रव्यमान एम आर स्क्वायर बट्टे दो। दूसरे वाली चकती के लिए भी घनत्व इंटू में आयतन इंटू में आर स्क्वायर बट्टे दो, M R square by two, M R square by two. देखो बेटा जी, रो से रो शहीद हो गया, पाई से पाई शहीद हो गया, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर शहीद हो गया, टी से टी शहीद हो गया, इस वाले आर स्क्वायर से आर स्क्वायर शहीद हो गया, दो से दो शहीद हो गया। ये डाटा ऊपर बचा बेटा सोलह, साथ में एक बट्टे चार, और इधर भी ये डाटा बचा कितना सोलह। ये कहता कितने टाइम्स, चार टाइम्स। तो यहां से जो डाटा आ रहा है that is sixty four, मतलब I Y upon I X का जो मान आएगा वो अपने पास चौसठ निकल के आएगा। प्रश्न संख्या पांच का उत्तर आ जाएगा चार। चलिए सर अगले प्रश्न की बात करते हैं, प्रश्न संख्या छह। छह में बोला गया है कि एक कैपिटल एल लंबाई व स्मॉल एम द्रव्यमान की छड़ बिंदु एक पर ऊर्ध्वाधर तल में घूर्णन कर सकती है। जब इसे क्षैतिज से छोड़ते हैं तो इसका कोणीय त्वरण कितना होगा। मैंने कहा भाई साहब देखो, जैसे ही इसको क्षैतिज से छोड़ोगे इसके द्रव्यमान केंद्र पर नीचे की ओर एक बल लगेगा mg, ऐसे है, और हमने इसको छोड़ा तो ये घूर्णन करते हुए नीचे की तरफ आ रही है। तो द्रव्यमान केंद्र पर mg बल लग रहा है, जिसकी वजह से इस पर लगने वाले बल आघूर्ण का मान mg into L by two. अब ये कौन सी अक्ष के सापेक्ष घूम रहा है? इस वाली अक्ष के सापेक्ष, तो इस वाली अक्ष के सापेक्ष टॉर्क को आई अल्फा लिख देंगे। आई का मान किसके बराबर आएगा? M L square by three into में अल्फा, एम से एम गया, एल से एल गया, तो अल्फा का जो मान निकल के आ रहा है वो डाटा मेरे पास निकल के आया three G upon two L, मतलब इसका कोणीय त्वरण, प्रारंभिक कोणीय त्वरण छोड़ते ही जो इसका कोणीय त्वरण होगा उसका मान होगा three G upon two L. So fourth one is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। छह के बाद अगला प्रश्न है सात। सात में कहा गया है एम द्रव्यमान का कण आर त्रिज्या के वर्तीय पथ पर इस प्रकार गति कर रहा है कि इसका अभिकेंद्रीय त्वरण एसी बराबर के स्क्वायर आर टी स्क्वायर के अनुसार समय के साथ परिवर्ती है, तो कण द्वारा प्रदत्त शक्ति निकालनी है। देखो बेटा, यदि वस्तु का अभिकेंद्रीय त्वरण ये है तो वस्तु के अभिकेंद्रीय त्वरण का मान होता है we square बट्टे आर, और ये data K square R T square आ गया, मतलब आपके we square का मान K square R square T square आया, मतलब चाल का मान किसी भी समय पर के आर टी आ रहा है। चाल परिवर्ती है, इसका मतलब स्पर्श रेखीय त्वरण भी होगा और अभिकेंद्रीय त्वरण भी होगा। तो किसी समय पर जब ये यहां है तो इधर अभिकेंद्रीय त्वरण एसी और इधर स्पर्श रेखीय त्वरण एटी लगेगा। यदि वस्तु के वेग की बात की जाए तो वेग भी स्पर्श रेखीय होता है, तो अभिकेंद्रीय त्वरण किसी भी प्रकार की तात्क्षणिक शक्ति नहीं देता, क्योंकि तात्क्षणिक शक्ति का फॉर्मूला एफ डॉट वी होता है। तो अभिकेंद्रीय त्वरण तो तात्क्षणिक शक्ति देगा ही नहीं, क्योंकि वेग के लंबवत है। स्पर्श रेखीय त्वरण देगा, और स्पर्श रेखीय त्वरण का मान यहां से किसके बराबर आएगा? के आर. तो हमने कहा जी एफ का मान तो एम ए, एम इंटू में ए का मान के आर, और साथ में वेग, वेग का मान कितना बेटा? के आर टी। तो यहां से यदि मैं बात करूं तो तात्क्षणिक शक्ति आ रही है M K square R square T. तो M K square R square T, उसके अकॉर्डिंग यदि बात की जाए तो फर्स्ट वाला जो आंसर है वो करेक्ट आंसर है, first one is the correct answer. बोलो ठीक है। चलिए सर अगले प्रश्न की बात करें, सात के बाद अगला प्रश्न है आठ, कि एक प्रत्यास्थ टक्कर में न्यूट्रॉन विरामावस्था में स्थित कार्बन परमाणु से टकराता है तो न्यूट्रॉन की कितनी प्रतिशत ऊर्जा कार्बन को स्थानांतरित कर दी जाएगी। देखो न्यूट्रॉन के द्रव्यमान की बात करें, यदि न्यूट्रॉन के द्रव्यमान को m मानते हैं तो इस परिस्थिति में कार्बन परमाणु के द्रव्यमान को 12m माना जा सकता है। तो प्रारंभिक परिस्थिति ये m द्रव्यमान का कण इधर u वेग से गतिशील है, ये 12m द्रव्यमान का कण विराम में है। बाद में टक्कर के बाद m द्रव्यमान का कण v1 वेग से गतिशील है और 12m द्रव्यमान का कण v2 वेग से गतिशील है।
सर्वप्रथम इस परिस्थिति के लिए रेखीय संवेग संरक्षण लगा देते हैं। बोले तो mu का मान m v one plus बारह एम वी टू के बराबर आया, m तो सही हो गया, u वाला डाटा v one plus बारह we to आया। उसके बाद मैंने कहा गतिज ऊर्जा जो है k, वो हाफ, गतिज ऊर्जा से बात नहीं करते, चलिए अपन टक्कर गुणांक से बात कर लेते हैं, इसको समीकरण संख्या एक कहते हैं। प्रत्यास्थ टक्कर है ना, प्रत्यास्थ टक्कर, प्रत्यास्थ टक्कर मतलब टक्कर गुणांक एक, coefficient of restitution, that is V2 minus V1 upon U minus zero। तो U is equal to V2 minus V1 आया। ये इक्वेशन नंबर टू और वन और टू का ऐड कर दें तो ये data two U is equal to thirteen V two आया, मतलब v2 की वैल्यू टू you by three आ गई, टू you by thirteen आ गई। अब सुनो बात को, हमसे पूछा गया कि कितना परसेंटेज एनर्जी, तो हमने कहा फाइनल काइनेटिक एनर्जी तो होगी half into twelve M into में four U square divided by one sixty nine, और इनिशियल काइनेटिक एनर्जी होगी हाफ एम you square, और वो भी परसेंटेज में कैलकुलेट करनी है। तो half M U square, half M U square, ये तो गया। ये वाला जो डाटा मेरे पास आ रहा है, this value is coming as forty eight hundred divided by one sixty nine. बोलो ठीक बात, forty eight hundred divided by one sixty nine. सोचो एग्जैक्टली 160 होता ना, अब लमसम में ढूंढो ऐसे केस में डाटा एग्जैक्टली 160 होता ना, यदि ये 160 होता तो 4800 30 टाइम्स जाता, तो डाटा 30 से थोड़ा सा कम आना चाहिए। 30 से कम वाला डाटा कौन सा आंसर है? Third one is the correct answer. बोलो ठीक है। चलिए सर अगले प्रश्न की बात करते हैं। आठ के बाद अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या नौ। तो चलिए सर प्रश्न संख्या नौ की बात करें कि एक ठोस बेलन है, बिना फिसले नत्तल से नीचे लुढ़क रहा है, नत्तल की ऊंचाई एच है। जब बेलन नीचे पहुंच जाता है तो मुझे उसका वेग बताना है कितना होगा। अब सुनो बात को, देखो जब बेलन यहां से बिना फिसले और इस वाले पॉइंट पे पहुंचता है, यदि यहां पर वेग v है और एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा है, तो इसके पास जो भी इनिशियली प्योर रोलिंग के केस में अपन ये अप्लाई करते हैं, जो भी इनिशियली पोटेंशियल एनर्जी है उसे दो चीजों में डिवाइड कर देते हैं। एक तो स्थानांतरण गतिज ऊर्जा, ट्रांसलेटरी काइनेटिक एनर्जी, एंड एक घूर्णन गतिज ऊर्जा, रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी। बेलन की बात कर रहे हो, बेलन को इधर से देखोगे तो कैसा नजर आएगा, चकती डिस्क जैसा। तो ये डाटा आया M G H is equal to half M V square plus में हाफ डिस्क है तो M R square by two जड़त्व आघूर्ण, और omega square comes as what V square by R square, R square से आर स्क्वायर सही हो गया, ये M V square by two, ये M V square by four, तो डाटा आ गया three by four M V square.
और यहां से ये किसके इक्वल है बेटा, एम जी एच के इक्वल है, ये तो सही हो गया। तो v की वैल्यू जो मेरे पास निकल के आ रही है वो निकल के आ गई under root four G H divided by three. So according to this second one is the correct answer. चलिए सर आगे बढ़ाते हैं बात को। नाइन्थ के बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर टेन। टेन में बोला गया है कि एक दिया गया आवेश एक विद्युत द्विध्रुव की अक्षीय स्थिति पर किसी निश्चित दूरी पर बल एफ अनुभव करता है। यदि आवेश की दूरी दोगुनी कर दी जाए तो लगने वाला बल, मतलब देखो किसी भी द्विध्रुव की वजह से आप चाहे किसी भी स्थिति में बात करो, आप यहां बात कर लो, यहां कर लो, यहां कर लो, यहां कर लो, यहां कर लो, किसी भी पोजीशन पे। मैं ये नहीं कह रहा कि अपन मैग्नीट्यूड की बात कर रहे हैं, अपन तो डिस्टेंस के साथ वेरिएशन को देख रहे हैं। तो डिस्टेंस के साथ वेरिएशन जो होता है ना इलेक्ट्रिक फील्ड, वो वन बाई आर क्यूब के अकॉर्डिंग वेरी करता है। अब वो वन बाई आर क्यूब के अकॉर्डिंग वेरी करता है, आपने क्या किया, डिस्टेंस को डबल कर दिया, तो electric field intensity one by eight times हो गई। अब चार्ज पार्टिकल पे लगने वाला फोर्स क्यू ई होता है ना, मैंने ये किया E two by E one, that is R one by R two की power three, so it is R upon two R raise to the power three, so it is one by eight. Field intensity one by eight, तो चार्ज पार्टिकल पर जो लगने वाला फोर्स है that will also becomes F by eight. So fourth one is the correct answer. चलिए सर टेंथ के बाद आगे बात करें, the next one is question number eleven. Eleven में बोला गया कि एक स्थिर समरूप आवेशित तीन मीटर त्रिज्या की वलय का रेखीय आवेश घनत्व दिया गया है पचास माइक्रोकुलाम पर मीटर। पांच माइक्रोकुलाम का एक बिंदु आवेश वलय की ओर इसकी एक्स के अनुदिश गतिशील है। ओके, यदि बिंदु ए पर गतिज ऊर्जा पांच जूल है तो वलय के केंद्र पर गतिज ऊर्जा क्या होगी? अब सुनो, जब चार्ज पार्टिकल इसकी ओर जाता है, ये स्थिर है, तो आवेश कण और वलय के मध्य लगने वाला बल, स्थिर वैद्युत बल, प्रवृत्ति में संरक्षी बल है, और संरक्षी बल है तो हम अप्लाई कर सकते हैं कि U initial plus K initial is equal to U final plus K final, यांत्रिक ऊर्जा संरक्षण। अब बेटा जी के फाइनल जो है वो मेरे पास U initial minus U final plus K initial होगा। स्थितिज ऊर्जा में जो परिवर्तन हुआ है, अब दूरी घटेगी तो स्थितिज ऊर्जा बढ़ेगी, तो जो वृद्धि हुई है वो गतिज ऊर्जा में से कम हो जाएगी। मतलब मैं U final minus U initial निकाल दूं और उसको मतलब ऐसे लिख रहा हूं के इनिशियल माइनस में U final minus U initial, और उसको के इनिशियल में से माइनस कर दूं तो मेरे के फाइनल का मान आ जाएगा। अब स्थितिज ऊर्जा जो होती है वो होती है विभव इनटू में आवेश, पोटेंशियल इनटू चार्ज। तो के इनिशियल फाइनल के बारे में बात करें, नाइन इंटू टेन की पावर नाइन इंटू में फिफ्टी इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स इंटू में टू पाई इंटू में radius, that is what three.
इंटू में चार्ज पार्टिकल पे charge that is five into ten की power minus six divided by distance. एक केस में तो थ्री है फाइनल में तो, और इनिशियल में ये डिस्टेंस देखो ये फोर है बेटा, ये थ्री है, तो यहां से ये जो डिस्टेंस आएगी that will be five हर एक पार्टिकल की। और वैसे भी अक्षिस वाले पॉइंट पे पोटेंशियल का फॉर्मूला ये होता है। तो ये डाटा you initial की बात करें तो नाइन इंटू टेन की power nine into fifty into ten की power minus six into two pi into में थ्री इंटू में फाइव इंटू टेन की power minus six divided by distance five. यदि अपन U final minus U initial की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं तो ये डाटा अप्रोक्सीमेटली 1.8 कुछ आता है, मतलब जिसको अप्रोक्सीमेशन से 1.9 कह सकते हैं। अब स्थितिज ऊर्जा में 1.9 जूल की वृद्धि होगी फाइनल माइनस इनिशियल से, तो गतिज ऊर्जा में उतने की क्या हो जाएगी, कमी। अब इस वाले पॉइंट पर गतिज ऊर्जा 5 जूल है, तो बेटा जी इस वाले पॉइंट पर गतिज ऊर्जा कितनी हो जाएगी, 3.1 joule. So according to this third one is the correct answer. बिल्कुल डाटा बहुत सिंपल सा है, सोल्व कर लो, आंसर आ जाएगा। चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करें, 11 के बाद 12। निम्न में से किसका प्रतिरोध सर्वाधिक है? देखो गैल्वेनोमीटर में जब गैल्वेनोमीटर से एमीटर बनाते हैं या मिली एमीटर बनाते हैं तो दोनों ही केसेस में गैल्वेनोमीटर के साथ अपन पैरेलल में शंट जोड़ते हैं। लेकिन जब गैल्वेनोमीटर से वोल्टमीटर बनाते हैं ना, तो वोल्टमीटर बनाते टाइम गैल्वेनोमीटर के साथ सीरीज में शंट रेजिस्टेंस जोड़ा जाता है। और जैसे ही तुमने सीरीज में जोड़ा, इधर इफेक्टिव रेजिस्टेंस हो गया G प्लस एस, तो ऑब्वियसली इसमें आएगा G S upon G plus S. तो जब भी अपन एमीटर बनाते हैं तो रेजिस्टेंस घटता है, वोल्टमीटर बनाते, बनाते हैं तो रेजिस्टेंस बढ़ता है। तो हाईएस्ट रेजिस्टेंस जो होगा इन गिवन डिवाइसेस में से वो फर्स्ट वाला होगा, that is voltmeter. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। 12 के बाद 13, 13 में बोला गया कि प्रदर्शित चित्र में C1 बराबर 2C2 है। संधारित्र C1 को V विभव तक, विभव V तक आवेशित किया जाता है। कुंजी S को बंद करने के ठीक बाद परिपथ में धारा पूछी है कितनी होगी। मैंने कहा भाई साहब देखो ऐसा है, जैसे ही आपने इसको बंद किया this will behave like a battery, ये एक स्रोत की तरह काम करेगा जो सर्किट में एनर्जी देगा। तो इसका विभव V है, तो ये एक V source की बैटरी की तरह काम करेगा। जिस संधारित्र पर, जिस कैपेसिटर पर चार्ज नहीं होता वो T is equal to zero पे शॉर्ट सर्किट की तरह बिहेव करता है, ये शॉर्ट सर्किट की तरह बिहेव कर गया। हमसे सर्किट में करंट की वैल्यू पूछी गई है। अच्छा एक रेजिस्टेंस इधर भी है, सॉरी, तो नेट रेजिस्टेंस कितना हो गया 2R। Battery का पोटेंशियल कितना V, तो सर्किट में करंट की वैल्यू जो होगी that current will be V by two R. So fourth one is the correct answer. बोलो ठीक है। चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, 13 के बाद 14।
कि मीटर सेतु के प्रयोग में प्रदर्शित परिपथ में शून्य विक्षेप के संगत एसी का मान x है, यह दूरी x है। यदि तार एबी की त्रिज्या को दोगुना कर दिया जाए तो शून्य विस्थापन दूरी, देखो जी R1 upon R two का जो मान होता है ना मीटर सेतु के केस में, वो x upon hundred minus x होता है। अपन यही तो करते हैं, इसका रेजिस्टेंस अपॉन इसका रेजिस्टेंस बराबर इसका रेजिस्टेंस अपॉन इसका। वायर की रेडियस, तार की त्रिज्या तब मैटर करती है जब तार एस समरूप अनुप्रस्थ काट का होता है। यदि समरूप का होता है ना तो अपन ऐसे ही तो लिखते हैं, बोले जी R one upon R two बराबर रो एक्स बट्टे में क्षेत्रफल, रो हंड्रेड माइनस एक्स बट्टे में क्षेत्रफल, तो रो बाई ए से रो बाई ए तो सही हो गया। अब तार की त्रिज्या दो गुनी करो, तीन गुनी, चार गुनी, पांच गुनी, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो इस वाले केस में आंसर जो आएगा that will be the first one, so first is the correct answer. चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं, प्रश्न संख्या पंद्रह। देखो जी पंद्रह में कहा गया है कि एक आवेशित कण को चुंबकीय क्षेत्र में प्रक्षेपित किया जाता है और उस कण का त्वरण इतना मिलता है, तो x का मान बताएं। देखो बेटा, आवेशित कण पर लगने वाले बल का मान Q V cross B से दिया जाता है। अब भाई साहब ये जो बल है ना, ये वेग के भी लंबवत होता है और ये बल जो है ये चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के भी क्या होता है, लंबवत होता है। मतलब बल लंबवत है तो त्वरण भी उसके लंबवत है। अब दो सदिश यदि लंबवत सदिश है तो दोनों का डॉट गुणा कितना होगा, जीरो। अब इन दोनों का डॉट गुणा तो थ्री एक्स प्लस में एट, एक्स वाले का मल्टीप्लीकेशन एक्स से, वाई वाले का वाई से, टेन की पावर माइनस टू साथ में चलेगा। और कितना रखना है, जीरो। भाई दो लंबवत सदिशों का डॉट गुणा A dot B, A B cos theta होता है और थीटा की वैल्यू 90 डालते कोस 90 जीरो होता है। तो यहां से अपना थ्री एक्स प्लस एट जो आ रहा है वो जीरो आ रहा है। इसका मतलब आपके x का जो मान आ रहा है वो आ गया माइनस का आठ बट्टे तीन। So third one is the correct answer. चलिए सर पंद्रह के बाद अगले प्रश्न की बात करें सोलह, कि एक चुंबकीय सुई ऊर्ध्वाधर तल में चुंबकीय याम्योत्तर से 30 डिग्री के कोण पर क्षितिज से 45 डिग्री के कोण पर निलंबित पाई जाती है, उस स्थान पर वास्तविक नति क्या है। देखो बेटा, चुंबकीय याम्योत्तर में जैसे अपन यहां से बात करें, बीवी जो है, चाहे आप तल ये ले लो चाहे आप तल ये वाला ले लो, ठीक है, इन दोनों ही तलों में बीवी के मान में कोई चेंज नहीं होगा, क्योंकि दो घटक हैं। चुंबकीय सुई किसी कोण पर है तो दो चीजों की वजह से है। किसकी वजह से? एक बीएच की वजह से, एक बीवी की वजह से। आप इस तल में बात करो, आप इस तल में बात करो, आप इस तल में बात करो, बीवी के मान में कोई चेंज नहीं होगा। लेकिन बीएच जो है, इधर यदि बीएच है तो इधर वाले पर बीएच कितना हो जाएगा, कोस थीटा। तो आभासी नति कोण जो है Tan phi dash that is BV upon BH cos del, जहां डेल इन दोनों तलों के मध्य, भाई इधर यदि BH है तो इधर वाले तल में ये वाला घटक बेटा BH cos del होगा, BV तो दोनों के लिए ही क्या होगा, सेम होगा। अब वो 45 डिग्री पर पाया गया, मतलब ये वन है, BV upon BH जो है वो टेन फाइव हो गया, आस्तिक नति कोण बट्टे में कोस डेल 30 डिग्री मतलब कोस 30। अब टेन फाइव के लिए बेटा टेन फाइव अपने पास गिवन डाटा से कोस 30 के इक्वल आया, कोस 30 है रूट थ्री बाई टू, तो आपका फाइव जो आया tan phi that is root three by two, तो फाइव की वैल्यू जो आ गई that is tan inverse under root three by two. According to this third one is the correct answer. चलिए सर अगले प्रश्न की बात करें, 16 के बाद 17 कि चित्र में दो बल्ब B1 तथा B2 प्रतिरोध R तथा प्रेरक L है। कुंजी S को खोल दिया गया, पहले कुंजी S बंद थी और इसको खोल दिया, खोल दिया तो ये बैटरी तो गई काम से, अब केवल क्या बचा, ये एक प्रतिरोध, इसके साथ एक बल्ब B1, इसके साथ एक प्रेरण कुंडली और इसके साथ एक बल्ब B2। जैसे ही अपन ने ये देखा, बोले जी प्रेरण कुंडली में पहले धारा बह रही है तो अपने इसके पास कुछ ऊर्जा है, धीरे धीरे ये ऊर्जा प्रतिरोध और बल्बों में खर्च हो जाएगी, तो ऊर्जा क्या होगी, खत्म। ऊर्जा खत्म हो गई तो धीरे धीरे B1 और B2 दोनों ही क्या हो जाएंगे, डिम होते ही डिम होते होते बाद में बंद हो जाएंगे, तो दोनों ही बल्ब जो है वो कुछ समय पश्चात बंद हो जाएंगे। So according to this second one is the correct answer. चलिए सर अगले प्रश्न की बात करते हैं, 17 के बाद 18 कि निम्नलिखित में से विद्युत चुंबकीय तरंगों के संबंध में कौन सा गुण असत्य है। गलत कथन बताना है ईएम वेव्स के लिए। इन तरंगों के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। बिल्कुल, ये विद्युत चुंबकीय तरंगे प्रकाश तरंगे तो हैं, इनको गमन के लिए विद्युत चुंबकीय तरंगों के लिए किसी भी प्रकार के माध्यम की कोई आवश्यकता नहीं होती। विकिरणन वाली श्रेणी। विद्युत चुंबकीय क्षेत्र दोनों के सदिश एक ही समय और एक ही स्थान पर अधिकतम और न्यूनतम होते हैं। जब अपन ग्राफ बनाते हैं विद्युत क्षेत्र का और चुंबकीय क्षेत्र का तो कुछ इस प्रकार से बनाते हैं। तो एक प्लेस पे एक टाइम पर दोनों एक साथ मैक्सिमम और दोनों एक साथ मिनिमम अचीव करते हैं। तीसरा, विद्युत चुंबकीय तरंगों में विद्युत ऊर्जा और चुंबकीय क्षेत्र और दोनों में समान रूप से वितरित होती है। B square two by B square by two mu naught two mu और हाफ एप्सिलॉन ई स्क्वायर। विद्युत क्षेत्र में और चुंबकीय क्षेत्र में जो टोटल एनर्जी है वो दोनों के अंदर बराबर बराबर इक्वली डिवाइडेड रहती है, दोनों का एवरेज बराबर आता है। चौथा, विद्युत क्षेत्र तथा चुंबकीय क्षेत्र सदिश एक दूसरे के समानांतर और तरंग संचरण के लंबवत। तरंग संचरण के तो लंबवत होते हैं, लेकिन ये परस्पर भी क्या होते हैं, लंबवत होते हैं, एक दूसरे के समानांतर नहीं होते हैं। यदि विद्युत तरंग इधर एक्स में जा रही है, इधर वाई इधर जेड, तो वैद्युत क्षेत्र यदि वाई में है तो चुंबकीय क्षेत्र किस दिशा में होता है, जेड दिशा में होता है। ये दोनों एक दूसरे के समानांतर नहीं होते हैं। तो according to this fourth one is the correct answer. 18 के बाद 19 में बात करें, चित्र में प्रदर्शित परिपथ के लिए बूलीय समीकरण पूछा गया है। ठीक है साहब, देखो बेटा जी, सबसे पहले ये ए है तो ये क्या हो गया, ए नोट, ये बी है, ये सी है, तो ये वाला क्या हो गया, बी प्लस सी। अब ये यहां मल्टीप्लाई होंगे तो ए डॉट में बी प्लस में C, that will be the correct answer. So इसके लिए यदि मैं बात करूंगा तो 19 में फोर्थ वाला जो आंसर आ रहा है that is the correct answer. देखो इसमें गड़बड़ है, इसमें ब्रैकेट होता तो सही होता है, इसमें ब्रैकेट हटाया हुआ तो इसका मतलब ये हो गया कि ये A bar dot B plus C इस टाइप का सिग्नल है। बोलो ठीक बात। चलिए सर 19 के बाद अगले प्रश्न की बात करें, प्रश्न संख्या 20, प्रदर्शित परिपथ में बिंदु P का विभव निकालना है। देखो बेटा जी, मैंने कहा यदि ये जीरो पर है तो ये वाला पॉइंट पांच पर है, और यदि ये जीरो पर है तो ये वाला पॉइंट माइनस पांच पर है, इधर माइनस पांच इधर प्लस पांच। डायोड के पी जंक्शन पे पोटेंशियल लो है, एन जंक्शन पे पोटेंशियल हाई है, इसका मतलब डायोड रिवर्स बायस में तो करंट फ्लो नहीं करवाएगा, करंट फ्लो नहीं करवाएगा तो इधर पांच है, करंट फ्लो नहीं हो रहा तो जो पोटेंशियल इधर है रेजिस्टेंस के अक्रॉस कोई पोटेंशियल विभवांतर नहीं आएगा, तो इस वाले बिंदु का विभव कितना आ जाएगा, बोले जी प्लस पांच आ जाएगा। मतलब इस बिंदु का, बिंदु P का जो विभव है वो प्लस पांच वोल्ट आएगा। Second one is the correct answer. बोलो ठीक है। तो चलिए सर अगले प्रश्न की बात करें, प्रश्न संख्या 21 कि एक एनपीएन ट्रांजिस्टर में 10 की घात 10 इलेक्ट्रॉन उत्सर्जक में 10 की घात माइनस छह सेकंड में पहुंचते हैं, जिसमें से 2% इलेक्ट्रॉन आधार में समायोजित हो गए, तो 98% इलेक्ट्रॉन किसमें गए, संग्राहक में। इसका मतलब यदि मैं धारा प्रवर्धन गुणांक की बात करूं, इस परिस्थिति में धारा प्रवर्धन गुणांक जो होता है वो सीधा सीधा बेटा आईसी अपॉन आईबी होता है। अब आईसी अपॉन आईबी की बात करें, देखो 98% जो टोटल इलेक्ट्रॉन पर सेकंड मिल रहे हैं, डीएनई बाई डीटी इंटू में 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन डिवाइडेड बाई 2% जो आधार में पड़े हैं, जो आधार में समायोजित हो गए। यदि यहां से मैं बात करूं तो ये डाटा जो मेरे पास आ रहा है that is 49। तो इस परिस्थिति के लिए धारा प्रवर्धन गुणांक का मान जो होगा वो अपने पास उनचास आएगा। तो इस प्रश्न का सेकंड आंसर जो है वो करेक्ट आंसर होगा। चलिए सर 21 के बाद 22 की बात करें कि एक 2 मीटर लंबाई व 1 सेंटीमीटर की लंबी छड़ एक सिरे से बंधी है, दूसरे सिरे को 0.8 रेडियन कोण से मरोड़ा जाता है। हमसे अपरूपण विकृति पूछी गई है। थोड़ा सा ढंग से समझना जरा। देखो बेटा ये छड़ है, और मान लो ये सामने का कोई बिंदु है सतह का, आपने इस छड़ को यहां से मरोड़ा तो दो चीजें होंगी। सामने से यदि मैं देखूं, मैं इस पृष्ठ की बात कर रहा हूं, गोलीय पृष्ठ को यहां से बनाया और ये वाला पॉइंट एक्चुअली में इस लोकेशन से इस लोकेशन में चला गया, तो इस चाप की लंबाई जो होगी, आर्क की लेंथ जो होगी, रेडियस are है, ये वाला एंगल थीटा है, तो एस की वैल्यू आर थीटा के इक्वल आएगी। फिर जब आप इसको ऊपर से बेंड कर रहे हैं, मान लो मैं लोकेशन यहां से यहां वाली ले लूं, तो ये यहां से एक्चुअली में यहां पहुंच गया। इस वाले पॉइंट से देखना आसान रहेगा। ये मान लो इस वाली लोकेशन से फाई एंगल से बेंड होता है, रोड की लेंथ एल है, तो यहां से इस आर्क की लेंथ ऊपर वाले पार्ट से देखने पर कितनी आ रही है, एल फाई। तो आर्क की लेंथ तो दोनों ही केसेस में बराबर है, तो आपकी अपरूपण विकृति जो आएगी that will be R theta divided by L. अब आर की बात करें तो रेडियस वन सेंटीमीटर है, लेंथ दे रखी है दो मीटर और कोण दे रखा है 0.8 रेडियन का। ये डाटा कितने बार गया, 0.4 टाइम्स कैंसिल आउट हो गया, एक सेंटीमीटर सॉरी दस की घात माइनस दो आएगा। तो यहां से जो डाटा मेरे पास आ रहा है zero point double zero four, ये इस केस की शियर स्ट्रेस बोला जाए तो अपरूपण विकृति होगी। दो चीजों से देखा कि यदि यहां से घुमाए तो कितना आर्क आया, नीचे वाले हिस्से से देखा कि भाई इस सेंटर के रेस्पेक्ट में, उस वो जो सर्कुलर हिस्सा था उसके रेस्पेक्ट में, फिर ऊपर वाले के रेस्पेक्ट में, इस रेस्पेक्ट में देखा कि इस पॉइंट के रेस्पेक्ट में, देखो ये ये वाला पॉइंट, इस वाले पॉइंट के रेस्पेक्ट में पहले ये यहां था, फिर घूम के यहां पहुंच गया, तो कितने एंगल से घुमा, फाई से, तो that value is L phi. बोलो ठीक है। चलिए सर अगले प्रश्न की बात करते हैं तेईस, कि विस्पंद की घटना होती है किस प्रकार की तरंगों के लिए। ध्रुवण की घटना केवल अनुप्रस्थ तरंगों के लिए होती है, अनुदैर्ध्य के लिए नहीं होती है। विस्पंद की घटना में कोई भी चीज लागू नहीं होती है, ऐसा बस आवृत्ति थोड़ी सी आसपास होनी चाहिए। अनुदैर्ध्य व अनुप्रस्थ दोनों ही प्रकार की तरंगों में विस्पंद की घटना होती है। तो विस्पंद की घटना के लिए सही आंसर जो होगा 23 का, that is the third one. बोलो ठीक बात है क्या सर? चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं 24। 24 में कहा जा रहा है कि एक ध्वनि स्रोत 800 हर्ट्ज आवृत्ति की ध्वनि उत्सर्जित करते हुए एक प्रेक्षक से दूर पहाड़ी की ओर इस चाल से गतिशील है। प्रेक्षक द्वारा पहाड़ी से परावर्तित ध्वनि की आवृत्ति कितनी सुनी गई? मैंने कहा साहब देखो ऐसा, यहां पर अपने पास हिल है, ये प्रेक्षक यहां आराम से खड़ा है और ये जो स्रोत है वो इधर की दिशा में गतिशील है, तो पहाड़ी उसी आवृत्ति को परावर्तित करेगी जो वो सुनेगी। तो पहाड़ी ने कितनी सुनी? बोले जी स्रोत गतिशील है तो इस केस में v upon v minus V S into में एफ नोट, ये आवृत्ति सुनेगी और यही आवृत्ति वापस से किसको दे दी जाएगी, प्रेक्षक को। तो इस केस में ये डाटा v का 330 बट्टे में 330 माइनस 15 that is 315, और वास्तविक आवृत्ति कितनी दी गई है बेटा, 800। ठीक है साहब, एक काम करते हैं, इस डाटा को 15 से काट सकते हैं क्या? हाँ कट जाएगा। ये कटेगा कितनी बार, 21 बार, और ये वाला कटेगा कितनी बार, 22 बार, और ये वाला डाटा आ गया 800। तो यहां से डाटा जो आएगा वो 800 से कुछ ज्यादा आएगा, लेकिन 800 से कुछ ज्यादा में दो डाटा दे रखे हैं, 838 भी दे रखा है और 885 भी दे रखा है। सोल्व करके देख लेना बेटा, कायदा मैंने तो देखा ही है। तो इसका जो आंसर थर्ड वाला जो आ रहा है 838 हर्ट्ज वाला, that is the correct answer. बाईस बट्टा इक्कीस को सोल्व कर लो यहीं से और 800 से मल्टीप्लाई कर देना, आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। वैसे भी आप देखोगे ना, देखो ये डाटा एक पॉइंट थोड़ा सा ज्यादा है ना, मतलब बाईस बट्टे इक्कीस करोगे ना तो थोड़ा सा ही ज्यादा आएगा। तो आठ सौ पिचासी के लिए एटलीस्ट 1.1 का डाटा आना चाहिए यहां पर मल्टीप्लीकेशन में। बाईस बट्टे इक्कीस की बात करोगे तो बाईस बट्टे इक्कीस का डाटा जो है ना आपके पास, ये एक पॉइंट जीरो पांच, तो ये डाटा 1.1 नहीं आ रहा है। आठ सौ अस्सी पिचासी मतलब 85 का इंक्रीमेंट हुआ 10% से ज्यादा, तो 1.1 से ज्यादा का डाटा आना चाहिए तभी ऐसा होगा। और ये डाटा 1.05 आ रहा है। So according to this third one is the correct answer. चलिए सर 24 के बाद मैं कुछ ट्रिक्स की बात कर रहा हूं, मैं एग्जाम में तुम्हें कैलकुलेशन नहीं करना हो, सीधा करना हो तो कैसे करना है। 24 के बाद नेक्स्ट वन is 25। देखो 25 में क्या कहा गया कि एक पनडुब्बी पर लगा सोनार 40 किलो हर्ट्ज आवृत्ति पर काम करता है। एक दुश्मन पनडुब्बी सोनार की ओर छह सौ, तीन सौ साठ किलोमीटर पर आवर की चाल से गति करता है। तब पनडुब्बी द्वारा परावर्तित ध्वनि की आवृत्ति क्या होगी? पानी में ध्वनि की चाल दे रखी है, ठीक है, सोनार की ओर इस चाल से गति करता। देखो बेटा जी, ये हमारा सोर्स है, सोर्स स्टेशनरी है। अब हो क्या रहा है, पहले तो ये जो ऑब्जर्वर है ये एनिमी वाला शिप हो गया, तो सबसे पहले ये गेन करेगा इधर जाता हुआ, तो इधर जाता हुआ गेन करेगा तो F1 की वैल्यू आ जाएगी V plus V observer, जिसको मैं V1 कह दूं, इनटू में F note. और जब ये इसी ध्वनि को, अब क्या हो रहा है कि ये इस ध्वनि को परावर्तित कर रहा है, परावर्तित कर रहा है तो खुद गतिशील है। यदि स्रोत वस्तु की ओर गतिशील है तो V upon V minus V one into में कौन सी आवृत्ति जो उसने रिसीव की है, और रिसीव कौन सी की है, स्रोत की तरफ जाते हुए। तो ये रियली में डाटा रखेंगे तो this value will be V plus V one upon V minus V one into में एफ नोट। ठीक है जी साहब, अब देखो बेटा V की बात करें तो V है 1450, V1 की बात करें तो ये वाला डाटा 360 गुणा पांच बट्टे अट्ठारह, कितनी बार कटा, 20 बार, 20 पांच सौ बट्टे में 1450 माइनस में 100 इंटू में F naught, that value is 40। ठीक है, यहां से देखो ये वाला डाटा चौदह सौ, पंद्रह सौ पचास बट्टे तेरह सौ पचास मतलब एक सौ पचपन बट्टे एक सौ पैंतीस इंटू में 40। सोल्व किया तो बेटा जी ये आ गया 31 बट्टे में 27 गुणा में 40। अब देखो सिंपल सी चीज, इस क्वेश्चन में तुम इतना बड़ा डाटा भी नहीं लेना चाहते ना, तो यहां से कहानी समझ में आ जाएगी। बोला साहब आवृत्ति 40 से ज्यादा होगी और 40 से ज्यादा का केवल एक आंसर दे रखा है 46 किलो हर्ट्ज। तो according to this fourth one is the correct answer. चलिए सर 25 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं 26। वो कह रहा है हुक के नियम का पालन करने वाली रस्सी में खिंचाव एक्स है। अब इसमें तरंग की चाल वी है। यदि मैं रस्सी में खिंचाव 1.5x कर दूं, देखो रस्सी में तरंग की चाल अंडर रूट टी बट्टा म्यू द्वारा दी जाती है। म्यू तो भाई साहब बदलने से रहा, टी बदलेगा। खिंचाव यदि डेढ़ गुना हुआ तो हमें पता है कि यंग प्रत्यास्थता गुणांक टी बट्टा ए साथ में डेल्टा एल गुणा एल होता है, तो डेल्टा एल का मान सीधा सीधा समानुपाती होता है किसके, टी के। खिंचाव डेढ़ गुना मतलब तनाव भी डेढ़ गुना, तनाव भी डेढ़ गुना मतलब we dash का मान 1.5 टी बाई म्यू मतलब अंडर रूट में 1.5 साथ में वी। अब बेटा जी 1.5 का अंडर रूट लोगे तो डाटा 1.22 आएगा। So according to this first one is the correct answer. चलिए सर अगले प्रश्न की बात करते हैं। 27 में कहा गया है कि हाइड्रोजन परमाणु के लिए द्वितीय कक्षा में इलेक्ट्रॉन की स्थितिज ऊर्जा शून्य प्राप्त होती है। हम कहते हैं भाई साहब U2 minus U infinity हमें जो मिलती है जनरली मिलती है 6.8। अब आपने कहा भाई साहब ये जीरो मिल रही है, इसका मतलब ये वाला डाटा जो था U infinity, ये वाला डाटा प्लस 6.8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, क्योंकि U2 minus 6.8 जन इसको जीरो लेने पर। अब इसको यदि ये U2 minus U infinity, U2 की वैल्यू जीरो आ रही है, इसका मतलब U infinity की वैल्यू प्लस 6.8 होगी, तभी तो दो पर स्थितिज ऊर्जा जीरो मिली। अब दो पर तो जीरो मिल गई, लेकिन भाई साहब U1 minus U infinity ये वाला डाटा माइनस का 27.2, याद है क्या, गतिज ऊर्जा का कितने गुना, दो गुना, टू टाइम्स 27.2। तो U1 की वैल्यू आ गई माइनस में 27.2 प्लस में 6.8। अब इलेक्ट्रॉन की टोटल एनर्जी पूछी गई है फर्स्ट ऑर्बिट में, माइनस 27.2 प्लस में 6.8 प्लस में काइनेटिक एनर्जी फर्स्ट ऑर्बिट में कितनी होती है 13.6। तो यहां से देखेंगे तो ये डाटा सोल्व करने पर अपने पास माइनस 6.8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट बोला जाए तो third one is the correct answer. बोलो ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं।
27 के बाद 28 कि एक कण को एच ऊंचाई से गिराया जाता है तो इसकी डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य की समय पर निर्भरता पूछी गई है। देखो साहब, डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य जो है उसका फॉर्मूला जो होता है लैम्डा is equal to वो एच अपॉन पी होता है। तो लैम्डा की वैल्यू अपने पास एच अपॉन पी है, मतलब एच अपॉन एम वी है, और वी की वैल्यू एटी होगी, नियत त्वरण से गिर रहा है, इस ए का मान कितना होता है जी, तो एम जी इंटू टी। तो तरंग दैर्ध्य जो है समय के साथ उस तरंग दैर्ध्य की निर्भरता जो होगी वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगी किसके, टी के। बोलो ठीक बात है क्या सर? अच्छा चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं, प्रश्न संख्या 29। एक रेडियो सक्रिय नमूने की सक्रियता 280 दिन बाद 600 डीपीएस है, अगले 140 दिन बाद 3000 हो गई, 6000 से 3000, इसका मतलब 140 दिन हाफ लाइफ हुई। अब सुनो, 0 से 140, फिर 140, 280 गिन लिया टोटल, फिर 140, यहां है 3000। मैंने कहा यहां से यहां जाने में 6000 से 3000 हो गई 140 दिन में, मतलब हाफ लाइफ के बराबर होगा। यहां 3000 है, मतलब यहां कितनी थी 6000, मतलब यहां कितनी थी 12000, मतलब यहां कितनी थी 24000। और हमसे यह पूछा गया है कि नमूने की प्रारंभिक सक्रियता क्या थी, तो बोले साहब नमूने की प्रारंभिक सक्रियता 24000 डीपीएस थी। बोलो क्लियर है क्या? अच्छा चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं, प्रश्न संख्या 30 कि वाईडीएससी में पर्दे के किसी भाग में 12 फ्रिंजें प्राप्त होती है और तरंग दैर्ध्य 600 नैनोमीटर का प्रकाश का उपयोग करने पर, यदि प्रकाश की तरंग दैर्ध्य 400 नैनोमीटर कर दें तो प्राप्त फ्रिंजों की संख्या बतानी है। मैंने कहा देखो बेटा जी, किसी हिस्से इस विशेष में यदि यह दूरी y है तो इस y का मान n lambda capital D बट्टे में स्मॉल d दिया जाता है, और इसमें 12 फ्रिंजें मिली है, मतलब 12, एक फ्रिंज की लंबाई होती है lambda capital D upon small d, तो इस दूरी y का मान हो जाएगा 12 lambda capital D upon small d। बोलो सही। हमने तरंग दैर्ध्य बदली तो y तो पर्दे की दूरी तो उतनी रहेगी अभी भी, फ्रिंज की चौड़ाई बदलेगी, तो पहले वाले केस में N one lambda one capital D और स्मॉल डी भी नहीं बदलेंगे, और दूसरे वाले केस में क्या N two lambda two, capital D by small D से capital D by small D गया, एन टू की वैल्यू आ गई N one lambda one divided by lambda two. अब देखो जी, ये है 12, ये वाला डाटा है 600, ये वाला डाटा है 400, 2 3 6, so the number of fringes in that particular portion will be 18. So second one is the correct answer. चलिए सर अगले प्रश्न की बात करें। 30 के बाद 31 में एक एक क्रिस्टल में अंतरतलीय दूरी इतनी है, वह अधिकतम तरंग दैर्ध्य जिसके लिए विवर्तन होगा। तो यदि हम क्रिस्टल वाले केस को याद करें तो उस केस में अधिकतम तरंग दैर्ध्य याद है क्या इस वाले केस में कि यहां से लाइट आ रही है, यहां से लाइट आ रही है, इनके बीच अपन संपोषी इनके बीच अपन डिफ्रेक्शन के बारे में जब बात करते हैं तो अपन ये बोलते हैं सर कि इस केस में एन लैम्डा की वैल्यू जो होती है वो टू डी साइन फाई के इक्वल होती है। मुझे वेवलेंथ देखो टू डी फिक्स है, मुझे वेवलेंथ मैक्सिमम चाहिए तो मैं कहूँ लैम्डा एन की वैल्यू वन ले लूं क्योंकि ये डिक्रीज करेगा इधर बढ़ेगा तो, और टू डी और साइन फाई की maximum value that is one. अब जो दूरी दी गई है interplanar distance, this distance D, तो इस इंटरप्लेनर डिस्टेंस की वैल्यू दी गई है 2.8 point eight into ten की पावर माइनस एट, मतलब ये डाटा जो मेरे पास आ रहा है मैक्सिमम वेवलेंथ जिसके लिए मेरे को डिफ्रैक्शन ऑब्टेन हो सकता है इस क्रिस्टल के थ्रू, इंटेंसिटी ज्यादा मिलेगी, that will be 5.6 10 raised to the power minus eight metre. बोलो क्लियर है क्या? So for this question second one is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, 31 के बाद 32, कि प्रकाश के माध्यम ए से माध्यम बी में जाने पर क्रांतिक कोण 60 डिग्री है। This one is medium A, this one is medium B, और अपन जब 60 डिग्री के एंगल पर लाइट इंसिडेंट करते हैं तो वो लाइट इधर चली जाती है। तो हमने कहा भाई साहब mu A sine 60 is equal to mu B, तो म्यू की वैल्यू जो होती है ये होता है सी बाई we. तो मैं इसको लिख दूं C by V A sine 60 root three by two, और इसको लिख दूं सी बाई वी बी। अब भाई साहब सी से सी सही हो गया। किसकी वैल्यू पूछी गई है? वीबी की वैल्यू पूछी गई है, तो वीबी की value two V A divided by root three, इसको इधर भेजा, इन दोनों को इधर भेजा, रूट थ्री को नीचे भेजा। तो मीडियम बी में जो उसकी स्पीड आ रही है that is two V A divided by root three. अब सुनो बात को, मीडियम ए में लाइट की स्पीड we दे रखी है, तो this value comes as two V divided by root three. So third one is the correct answer. चलिए सर 32 के बाद नेक्स्ट वन 33 कि दो वेक्टर्स हैं पी और क्यू और उनका परिणामी रिजल्टेंट आर है। यदि क्यू का मैग्नीट्यूड डबल कर दिया जाए तो रिजल्टेंट पी के परपेंडिकुलर हो जाता है, तो आर कितना होगा? देखो जी सबसे पहली चीज कि आर की वैल्यू एक्चुअली में under root P square plus Q square plus two P Q cos theta होगी। अच्छा अब हमने क्या किया, क्यू का मैग्नीट्यूड डबल किया तो उस केस में हम एक्चुअली में एक फोर्स P ले रहे हैं, दूसरा फोर्स 2Q ले रहे हैं और दोनों के बीच के एंगल को अनचेंज रख रहे हैं। तो ये वाला वैल्यू P के परपेंडिकुलर है, तो tan 90 is one upon zero. तो बेटा जी P plus two Q cos theta is equal to zero, इसको इधर इसको इधर, तो आपका कोस थीटा जो आया that is minus P by two Q. अब इस कोस थीटा को उठा के यहां पटको, तो आर की value under root of P square plus Q square plus two P Q साथ में minus P by two Q. अब देखो जी साहब, टू क्यू से टू क्यू सही हो गया, P into minus P that is minus P square, so this value is under root P square plus Q square minus में P square, P square से P square गया, Q square का under root, that value comes as Q. तो R का जो मैग्नीट्यूड आपको मिल रहा है that is Q. So fourth one is the correct answer. चलिए 33 के बाद 34 कि किसी समय t पर कण की स्थिति इस प्रकार समीकरण से दी गई है, V naught constant है, a greater than zero, V naught और a की विमाएं बतानी है। सुनो मेरी बात, देखो ये डाटा जो है ना, ये वाला, या फिर यहां से कह दो ये वन माइनस ई की पावर माइनस एटी है, तो ये डाटा डायमेंशनलेस है, इसका मतलब ये पूरा डायमेंशनलेस है और ये भी डायमेंशनलेस है, ई की पावर में जो भी होता है we mine dimensionless, इसका मतलब एटी का डायमेंशन हो गया वन, लिख दूं सीधा सीधा, मतलब ए का डायमेंशन हो गया वन बाई टी, बोला जाए तो टी माइनस वन। मुझे we note का डायमेंशन चाहिए, एक्स जो है वो पोजीशन है, तो हमने कहा ये डायमेंशनलेस है, इसका मतलब एक्स का dimensional formula V naught by A के डायमेंशनल फॉर्मूला के इक्वल है, तो we note का dimensional formula X into A के डायमेंशनल फॉर्मूला के इक्वल है, तो we note का डायमेंशनल फॉर्मूला आया कितना, एल टी माइनस वन, और ए का डायमेंशनल फॉर्मूला आया T minus one. So for question number 34 first one is the correct answer. चलिए सर अगले प्रश्न की बात करें 35 कि केस केशकत्व के एक प्रयोग में कैपिलरी ट्यूब एक्सपेरिमेंट में जल स्तर 5 सेंटीमीटर तक चढ़ता है। यदि केस नलिका में को जल में इस प्रकार रखा जाए कि नलिका केवल 3 सेंटीमीटर जल के बाहर रहता है, तो इस केस में क्या होगा? सुनो देखो बेटा, यदि ये ट्यूब सफिशिएंट लेंथ की होती है तो मैक्सिमम हाइट तक जाता है, लेकिन यदि ट्यूब इनसफिशिएंट लेंथ की होती है तो पहले तो वो मैक्सिमम हाइट तक जाता है, उसके बाद यदि मैं थोड़ा सा जूम करके देखूं तो वो कोशिश करता है कॉन्टैक्ट एंगल को बढ़ा के इसे बैलेंस करने की, कॉन्टैक्ट एंगल को बढ़ा के इसे बैलेंस करने की, वो प्रेशर को बैलेंस करने की। तो वो कॉन्टैक्ट एंगल धीरे धीरे, जैसे शुरू में तो बिल्कुल एग्जैक्टली ऐसा केस होता है जीरो डिग्री पर होता है, फिर उसके बाद कॉन्टैक्ट एंगल बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, और वो तब तक इंक्रीज करता है जब तक एच वन और कॉस थीटा में जो रिलेशन है two T cos theta upon rho g वाला फॉर्मूला जो अपने पास आर रोजी वाला फॉर्मूला आता है, h is equal to कि जब तक h by cos theta one और h by cos theta two दोनों एक दूसरे को बैलेंस नहीं कर लेते तब तक वो अपने आप को इंक्रीज करता है। यदि इसी एक्सपेरिमेंट को मैं ग्रेविटी फ्री स्पेस में करूंगा तो कैपिलरी ट्यूब में the surface will get flat while the liquid will not flow out, द्रव बाहर नहीं निकलेगा, मैक्सिमम वो 90 डिग्री तक का एंगल अटेन कर लेगा। बोलो क्लियर है क्या? तो यदि अपन ने एफ पर्याप्त लंबाई की केस नलिका ली है तो इस केस में स्पर्श कोण का मान बढ़ेगा। बोलो ठीक है क्या? फॉर्मूला याद होगा, two T cos theta upon R rho g, बहुत इंपॉर्टेंट सा फॉर्मूला है। चलिए सर अगले प्रश्न की बात करते हैं। 35 के बाद, 35 थे ना पिछला, 35 के बाद नेक्स्ट वन इज 36। 36 में बोला जा रहा है कि ध्रुवक व विश्लेषक इस प्रकार निकल है कि अधिकतम प्रकाश निर्गत होता है। तो पैरेलल अरेंजमेंट है, समानांतर व्यवस्था। जैसे ही मैंने इसके एंगल को 60 से घुमाया, देखो बेटा जी, पोलेरॉइड प्रका, पोलेराइड प्रकाश की तीव्रता, मतलब यहां वाला जो लाइट है ना उसकी इंटेंसिटी I note है, तो ऑब्वियसली यदि यहां से अनपोलराइज्ड गिरी होगी तो कितने की गिरी होगी, टू आई नोट, क्योंकि ये हाफ करके देता है इंटेंसिटी को। यदि अनपोलराइज्ड लाइट होती है तो वो किसी भी एंगल पे गिरे उसका कोई मतलब है नहीं होता, सीधी सीधी इंटेंसिटी हाफ मिलती है। तो टू आई नोट से आई नोट मिल गई। अब इसको 60 डिग्री से रोटेट कर दिया तो इसमें इधर जो इंटेंसिटी आएगी वो हो जाएगी I naught cos square theta. यदि थीटा से घुमाया तो आपने कितने से घुमाया, बोले जी 60 डिग्री से घुमाया, 60 से घुमाया तो आई नोट और cos square 60 that is one by four. तो यहां जो इमरजेंट लाइट की इंटेंसिटी अपने को मिल रही है that intensity is I naught divided by four. बोलो ठीक बात है क्या? अच्छा चलिए सर अगले प्रश्न की बात करते हैं, 36 के बाद 37 कि एक आदर्श गैस समान प्रारंभिक अवस्था से प्रारंभ होकर तीन अलग अलग प्रक्रमों में आयतन V1 से V2 तक प्रसारित होती है। सेम इनिशियल स्टेट से सेम फाइनल फाइनल वॉल्यूम तक जा रही है। तीन प्रकार के प्रोसेस में जा रही है, समतापीय में, समदाबीय में और रुद्धोष्म में। तो रुद्धोष्म प्रक्रम का तो ग्राफ, समताप, समदाबीय का तो ग्राफ ऐसा होता है, समतापीय का जो ग्राफ होता है वो ऐसा होता है, रुद्धोष्म प्रक्रम की ढाल जो है वो थोड़ी सी ज्यादा होती है। तो रुद्धोष्म प्रक्रम की ढाल ज्यादा होती है, तो देखो रुद्धोष्म वाले केस में वर्क डन ये वाला होगा, समतापीय वाले केस में वर्क डन ये वाला होगा, और समदाबीय वाले केस में वर्क डन है ये वाला होगा। तो ग्राफ का क्षेत्रफल सबसे ज्यादा जिसमें है उसमें वर्क डन भी सबसे ज्यादा होगा। तो सबसे ज्यादा क्षेत्रफल है समदाबीय का, फिर समतापीय का, फिर रुद्धोष्म का। तो इसके according first one is the correct answer. चलिए सर 37 के बाद 38 की बात करता हूं।
कि एक चक्रीय प्रक्रम का पीटी आरेख दिखाया गया है, कौन सा, उसके वीटी आरेख को बतलाएगा। देखो बेटा जी, हमने कहा अपन ए, बी और सी की मार्किंग कर लें। ए से बी मूल बिंदु से गुजरने वाली सरल रेखा है, मतलब कैसा प्रक्रम है, समायतनिक। बी से सी तापमान नियत समतापीय और सी से ए समदाबीय। मैंने कहा सबसे पहले वीटी डायग्राम में ए से बी समआयतनिक है जिसमें ताप बढ़ रहा है, दाब बढ़ रहा है, परंतु आयतन नियत है, तो ये अपना गया ए से बी। फिर उसके बाद बी से सी में समतापीय है, समतापीय प्रक्रम, इस प्रक्रम का समीकरण पीवी बराबर नियतांक होता है। दाब घट रहा है तो ये घटेगा तो वॉल्यूम बढ़ेगा, वॉल्यूम बढ़ेगा मतलब बी से सी में समतापीय में वॉल्यूम बढ़ेगा। फिर उसके बाद सी से ए समदाबीय प्रक्रम है जिसमें ताप घट रहा है, ताप घट रहा है तो आयतन भी घटेगा और ये सरल रेखा थोड़ी सी चूक गई पर नीचे, मतलब ये सरल रेखा मूल बिंदु से गुजरने वाली सरल रेखा होगी। तो ये इसके अकॉर्डिंग यदि मैं ग्राफ की बात करता हूं बेटा तो third one is the correct answer. बोलो ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की बात करें, प्रश्न संख्या 39। इसमें बोला जा रहा है दैट ईटा बराबर एक बट्टा दस वाला एक ऊष्मा इंजन कार्नो इंजन की भांति कार्य करता है, का उपयोग प्रशीतक में करते हैं। मतलब ऊष्मा इंजन को कार, कार्नो इंजन को ऊष्मा इंजन, कार्नो इंजन को प्रशीतक के रूप में काम में लेते हैं। तो प्रशीतक के रूप में काम में लेते हैं तो बीटा का फॉर्मूला कार्य गुणांक का Q by W, Q two by W होता है कि प्रति इकाई ऊर्जा उत्सर्जन हेतु किया गया कार्य उसकी दक्षता है। तो थोड़ा सा सुंदरता से इसको ऐसे लिख दूं। अब कार्नो इंजन की दक्षता का फॉर्मूला होता है one minus Q two upon Q one. बोलो हाँ या ना? तो बेटा जी यहां से Q two upon Q one की वैल्यू वन माइनस ईटा, तो Q one by Q two comes as one upon one minus eta. यहां रखो जरा, ये Q one by Q one minus Q two था, ये क्यू टू नहीं था, और क्यू टू को डिवाइड करके ऐसा हो गया Q one by Q two minus one. एक स्टेप आगे चला गया मैं सीधा ही। डाटा रखा one upon one upon one minus eta minus one, solve किया, एलसीएम वाला डाटा तो ऊपर चला जाएगा और ये one minus one minus eta आ जाएगा। तो one minus eta upon eta, जिसको मैं लिख सकता हूं one by eta minus one. अब ईटा की वैल्यू वन बाई टेन है तो वन बाई ईटा टेन हो जाएगा, टेन माइनस वन डाटा कितना आ जाएगा नाइन, मतलब आपका बीटा नाइन आ रहा है। और वो कह रहा है कि किया गया कार्य दस जूल है, तो सिंक से अवशोषित ऊर्जा, बोले जी Q2 by W ये डाटा 9 है, तो अपना Q2 by W 9 आया। अब W 10 है, इसका मतलब आपके Q2 की वैल्यू जो आ रही है that value is coming as 90 joule. बोलो ठीक बात है क्या सर? पक्का? चलिए आगे बढ़ाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 40 की बात करें कि तीन लिक्विड है एबीसी, सेम मास है और अलग-अलग तापों 12, 19 और 28 पर मिलाया। ए और बी को मिलाया तो टेम्परेचर 16, बी और सी को मिलाया तो 23, तो ए और सी को मिलाने पर टेम्परेचर क्या होगा? मैंने कहा देखो जब ए और बी को मिलाया तो मैं लिखूंगा M into C A, final है 16, इनिशियल 12, और M into C B final है 16, इनिशियल है 19। तो यहां से सी ए अपॉन सी बी की वैल्यू जो आ रही है that value is 3/4। दूसरा बी और सी को मिलाया तो M into C B into में 23 फाइनल है, मतलब 23 माइनस 19, और M into C C into में 28 माइनस 23। तो यहां से बेटा C B upon C C जो आया वो आया 5/4, ये 5 ये 4। अब मैंने कहा यदि इन दोनों इक्वेशंस को मल्टीप्लाई कर लें तो C A upon C B into C B upon C C that is 15/16, C B तो गया। अब मुझे बताना है कि ए और सी को मिलाने पर, तो भाई साहब ए को मिलाया, ए और सी, तो M into C A into में टी माइनस ट्वेल्व, ए को तो ऑब्वियसली गेन होगा और सी को ऑब्वियसली एनर्जी का लॉस होगा, that is 28 minus T C C. तो C A upon C C 15 upon 16 है, तो 15 टी माइनस ट्वेल्व इधर ले गए, वो 16 है, 16 को इधर भेज दिया, 28 माइनस में टी, यहां से सोल्व करेंगे 15 टी 16 टी 31 टी, ये डाटा 16 इंटू ट्वेंटी प्लस में 15 इंटू ट्वेल्व और टी 31 से इसको डिवाइड कर दोगे तो टेम्परेचर टी की वैल्यू जो आएगी that is 20.2 कुछ आ रही है। So according to this second one is the correct answer. बोलो ठीक बात है क्या सर? अच्छा चलिए अगले प्रश्न की बात करें, 40 के बाद 41 कि एक बेलन की वक्र सतह से गुजरने वाला फ्लक्स फाई नोट है। जब बेलन के अंदर एक आवेश क्यू इसकी अक्ष पर रखा हुआ है तो वृत्तीय भाग की त्रिज्या आर है। प्रत्येक वृत्तीय सतह से गुजरने वाले फ्लक्स को बताना है। मतलब क्वेश्चन कुछ ऐसा है कि एक सिलेंडर है, यहां पर एक चार्ज प्लेस्ड है और इस सिलेंडर के इस कर्व्ड सरफेस से जो फ्लक्स क्रॉस कर रहा है that one is phi, तो मुझे इसकी सर्कुलर सरफेस से क्रॉसिंग फ्लक्स बताना है। मैंने कहा भाई साहब देखो ऐसा, इस सरफेस से इस सरफेस से दोनों से फ्लक्स सेम होगा, तो phi one plus phi two ऐसे निकलेगा कुछ ऐसा।
चारों तरफ से निकलेगा। और कर्व्ड सरफेस से निकलने वाले फ्लक्स का मान किसके इक्वल होगा? बोले जी Q by epsilon naught, total charge. तो मुझे फाई वन और फाई टू दोनों की वैल्यू इक्वल पता है, तो that is phi by epsilon naught. और कर्व्ड सरफेस से फ्लक्स को क्या कहा गया है? That is phi note. तो माइनस में फाई नोट साथ में दोनों इक्वल थे, तो फाई वन और फाई टू दोनों की ही value one by two Q by epsilon naught minus phi naught होगी। बोलो ठीक है क्या? अच्छा चलिए अगले प्रश्न की बात करें, 41 के बाद 42, कि एक मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस 10 ओम है और फुल स्केल डिफ्लेक्शन 0.01 एम्पियर है। It can be converted into a voltmeter of 10 volt by connecting a resistance of, obviously voltmeter में बदल रहे हैं तो रेजिस्टेंस किस में लगता है? सीरीज में। बोले जी गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस G, शंट का S और फुल डिफ्लेक्शन करंट IG। तो इस केस में वोल्ट मीटर की जो रेंज आती है वो गैल्वेनोमीटर प्लस शंट के अक्रॉस जो रेजिस्टेंस के अक्रॉस जो पोटेंशियल ड्रॉप है वो आ जाएगा V into में IG साथ में G plus S। अब V की वैल्यू दे रखी है बेटा 10, करंट is 0.01 into में G plus S, 0.01 बोले तो 1 बाई हंड्रेड, 10 इंटू हंड्रेड बोले तो कितना 1000, साथ में G plus S। तो शंट की वैल्यू आ जाएगी 1000 माइनस में G, what is G? G is 10, so it is 990 ohm। तो 990 ओम का रेजिस्टेंस जो है वो इसके सीरीज में कनेक्ट करना पड़ेगा। So fourth one is the correct answer. 42 के बाद 43, देखिए क्वेश्चन में बोला गया है कि the network shown in the figure is a part of a complete circuit. If a certain instant the current is 5 ampere and it is decreasing at a rate of 10 की पावर 3, then VB minus VA पूछा गया है। देखो बेटा जी, सबसे पहले इसके अकॉर्डिंग बात करें तो मैंने कहा VA, करंट इधर जा रही है तो रेजिस्टेंस में पोटेंशियल ड्रॉप होता है IR, फिर बैटरी के नेगेटिव से पॉजिटिव पर जा रहे हो तो प्लस फिफ्टीन। इंडक्टर में यदि अपन करंट की डायरेक्शन में जाते हैं तो अपन क्या लिखते हैं, minus L D I by D T, that value is VB. We have to calculate VB minus VA, तो VB minus VA that is 15 minus IR minus L D I by D T. चलिए वैल्यू रखते हैं, 15 माइनस में current is what at that instant 5 into 1 minus में इंडक्टर का इंडक्टेंस है 5 इंटू 10 की power minus three and current is decreasing तो माइनस टेन की पावर प्लस थ्री, ये तो कैंसिल आउट हो गया, ये माइनस माइनस प्लस हो गया, सो 5 से 5 कैंसिल आउट हो गया, मतलब यहां पर इन दोनों पॉइंट्स बी और ए के बीच जो पोटेंशियल ड्रॉप है that is 15 volt. So second one is the correct answer. चलिए सर 43 के बाद अगले क्वेश्चन की बात करें 44 कि electron is hydrogen atom first jumps from third excited state to second excited state. Third excited state मतलब 4 टू 3, तो wavelength 1 by lambda 1 is equal to R Z square, 4 to 3 तो 1 by 9 minus 1 by 16, so this value comes as R Z square into में 7 डिवाइडेड बाई 9 इंटू 16। क्या किया, 16 इधर मल्टीप्लाई, 9 इधर multiply, 16 minus 9 7 divided by this. अच्छा फिर तो लैम्डा 1 की वैल्यू आ रही है 9 इंटू 16 बाई 7 साथ में आर जेड स्क्वायर। अब देखो बेटा जी, सेकंड से फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट मतलब थर्ड से सेकंड में आ रहा है, 1 by lambda 2 that is R Z square, third से सेकंड में तो 1 बाई 4 माइनस में 1 by 9, this value is R Z square. वैसे ही सोल्व किया 5 अपॉन 36, 4 इंटू 9 ना, तो लैम्डा 2 की वैल्यू आई बेटा 36 divided by 5 R Z square. What I have to calculate the ratio of lambda 1 versus lambda 2. तो lambda 1 versus lambda 2, it is 9 into 16 by 7, R Z square तो सही हो गया, इधर वाला डाटा 36 into 5, बोलो ठीक है क्या? यहां से देखा तो ये गया 4 बार, ये भी गया 4 बार, 36 9 और 4 और 16, तो this ratio comes as 20 raised to 7. So according to this fourth one is the correct answer. चलिए सर अगले प्रश्न की बात करते हैं। 44 के बाद 45 कि एक ही पदार्थ तथा समान अनुप्रस्थ काट की तीन छड़ों को चित्रानुसार जोड़ा गया है। Each rod is the same length, the temperature of the junction of three rods in steady state. Steady state में टेम्परेचर बतलाना है। मैंने कहा भाई साहब तीनों यदि आइडेंटिकल हैं, so this will be a resistance R, this will be a resistance R and this will be also a resistance R. यहां टेम्परेचर है टी, तो मैंने कहा देखो क्या हो रहा होगा, इधर से करंट आ रही है, इधर से करंट आ रही है और इधर को जा रही है ऑब्वियसली, तो इधर से कितनी करंट आ रही होगी, T minus zero upon R, और इधर से भी कितनी करंट आ रही होगी, T minus zero upon R, और इधर को जो जा रही है उल्टा लिख दिया मैंने 90 minus T upon R, 90 minus upon R. Actually में क्या हो रहा है, ये करंट इस इधर से आएगी और इधर को जाएगी, हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर, हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर, तो high minus low upon R, high minus low upon R, high minus low upon R, R तो गया। This data is 2t and this data is 90 minus t, ठीक है, उधर टिका है 3t is equal to 90, तो t की वैल्यू जो मेरे पास निकल के आई that comes as 30 degree Celsius. So question number 45 का करेक्ट आंसर जो है that is the third option. चलिए सर 45 के बाद 46 की बात करें।
कि the maximum kinetic energy of photoelectrons emitted from a surface when photons of energy 6 electron volt fall on it, it is 4 electron volt. The stopping potential is, मतलब मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी 4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट मिल रही है, तो स्टॉपिंग पोटेंशियल बताना है। हमने कहा भाई साहब देखो, जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी होती है that is corresponds to stopping potential. K max की वैल्यू ईवीएस लिखते हैं, क्योंकि ये जो 2 electron volt, 6 electron volt is equals to K max that is 4 electron volt plus में क्या phi, phi is what work function, तो वर्क फंक्शन तो 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट फिक्स है। अब जैसे जैसे ये एनर्जी चेंज करोगे वैसे वैसे ये एनर्जी चेंज होगी, ये इंक्रीज तो ये इंक्रीज, ये डिक्रीज तो ये डिक्रीज। तो स्टॉपिंग पोटेंशियल जो होगा वो के मैक्स के करस्पॉन्डिंग होता है। यहाँ maximum kinetic energy 4 electron volt है, तो stopping potential comes as what 4 volt. बोलो ठीक बात है क्या सर? पक्का? चलिए आगे बढ़ाते हैं। 46 के बाद 47 कि एक पार्टिकल सिंपल हार्मोनिक मोशन कर रहा है और पार्टिकल का एक्सेलरेशन बतलाना t is equal to four by three पर। मैंने कहा देखो भाई साहब ऐसा है, सुनो, टाइम पीरियड 8 सेकंड का है, तो ओमेगा की वैल्यू 2 पाई बाई एट, बोले तो पाई बाई फोर, तो एक्सेलरेशन जो होता है वो माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स होता है। एक्स की वैल्यू आ गई 1 साइन ओमेगा टी, क्योंकि मैक्सिमम एम्पलीट्यूड जो है वो 1 है ना। आंसर सेंटीमीटर में दे रखा, कोई दिक्कत नहीं। अब माइनस में ओमेगा स्क्वायर की value pi square by 16, 1 into sine time की वैल्यू कितनी है बेटा 4 बाई थ्री, तो 4 बाई थ्री कटा, sine pi by three is root three by two, तो आंसर आ गया minus root three pi square 16 into 2 that is what 32। So for this question fourth one is the correct answer. बोलो ठीक बात है क्या? अच्छा, 47 के बाद 48 कि in a compound microscope the intermediate images, compound microscope में इंटरमीडिएट इमेज क्या होती है? देखो बेटा, कंपाउंड माइक्रोस्कोप में दो टाइप के लेंस होते हैं, ये होता है ऑब्जेक्टिव पीस, ये होता है आई पीस। तो ऑब्जेक्टिव पीस जो इमेज बनाता है फोकस के पीछे F से 2F के बीच ऑब्जेक्ट को रखते हैं, तो ऑब्जेक्टिव पीस की इमेज कुछ इधर बनती है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल रे फोकस से जाएगी, यहां वाली रे ऐसे जाएगी, तो इसकी इमेज जो बनती है वो मैग्नीफाइड इमेज बनती है।
अब इस मैग्नीफाइड इमेज को ये वाला जो लेंस है, ये वाला जो लेंस है, ये अपने लिए ऑब्वियसली आई यहाँ है तो उसको इमेज पीछे की तरफ दिखानी पड़ेगी, तो वो वर्चुअल इमेज बनाएगा, ऑब्वियसली मैग्नीफाइड बनाएगा और वर्चुअल तो सीधी बनेगी। लेकिन इस केस में मतलब इसकी सीधी जैसा ये सही है, लेकिन ऑब्जेक्ट के साथ पहला जो लेंस है, बीच में जो इमेज बन रही है, जो इस लेंस की वजह से बन रही है, वो मैग्नीफाइड होती है, उल्टी होती है और रियल होती है। तो वास्तविक उल्टा और बड़ा प्रतिबिंब बनता है। So first one is the correct answer. चलिए सर 48 के बाद 49 की बात करें कि चार पार्टिकल हैं, प्रत्येक का द्रव्यमान कैपिटल एम है और एल लेंथ के स्क्वायर के वर्टिसेस पे प्लेस्ड है, सेंटर पे ग्रेविटेशनल पोटेंशियल बतलाना है। मैंने कहा भाई साहब देखो, यहां पर पार्टिकल एम, यहां पर पार्टिकल एम, यहां पर पार्टिकल एम, यहां पर पार्टिकल एम, ये डिस्टेंस कितनी हुई बेटा? रूट टू एल, ये एल और ये एल, तो ये रूट टू एल, सेंटर यही हो गया ना, सेंटर ये हो गया, तो ये, ये वाली जो डिस्टेंस है वो कितनी होगी? बोले जी root two L upon two, बोला जाए तो एल बाई रूट टू, ये भी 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 एल बाई रूट टू, और पोटेंशियल जो आया एक चार्ज पार्टिकल की वजह से जीएम अपॉन are होता है, और ऐसे कितने चार्ज पार्टिकल्स हैं? चार, तो वैल्यू आ गई माइनस जीएम अपॉन एल साथ में फोर रूट टू, फोर को रूट के अंदर भेजा तो स्क्वायर होके जाएगा, स्क्वायर होके जाएगा तो it is sixteen into में two, so this value comes as under root thirty two GM upon L. So for this fourth one is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 50 कि a vessel of depth T is half filled with oil, refractive index mu one, remaining half by refractive index mu two, और अपने को वेसल की एपरेंट डेप्थ बतलानी है। तो यदि मैं लिक्विड से, जैसे ये वाला पोर्शन, इसकी टी बाई टू और ये टी बाई टू, बाहर से यदि अपन देखते हैं तो ये वाला जो पोर्शन है वो कितने पर नजर आएगा? एच बाई म्यू होता है, तो एच बाई म्यू तो T by two mu one, और ये वाला कितने पर? एच बाई म्यू बोले तो T by two mu two, दोनों को हाफ हाफ में देखना है, ये भी हाफ ये भी हाफ, मतलब T by two T by two, तो ये कितना नजर आएगा? T by two mu one, ये वाला कितना नजर आएगा? T by two mu two. तो टोटल जो एपरेंट डेप्थ नजर आ रही है टी बाई टू, that साथ में one by mu one plus one by mu two, तो ये आया बेटा टी बाई टू, साथ में सोल्व किया, ये म्यू वन म्यू टू और ये mu two plus a mu one. So यहां से यदि मैं देखूं, थोड़ा सा सजा के लिखूं, mu one plus mu two into में T divided by twice mu one mu two. So according to this fourth one is the correct answer. Okay dear, so that's all from my side in this discussion.
बिल्कुल 17 जुलाई की शाम को फोड़ के आएंगे पांच बज के इक्कीस मिनट पे। यदि दिल से ये निकल गया ना कि मैंने अपना हंड्रेड परसेंट दिया इस पेपर में, तो आपका सिलेक्शन बेटा कोई नहीं रख सकता। All the best from my side. अच्छा करिए, ढंग से करिए, फोड़ के आइए।